काकभुशुंडी जी चेला, इन्होंने आवाज लगाई कि आओ अयोध्या के लोगों, अयोध्या की माताओं, जल्दी जल्दी आओ, ऐसे बड़के वाले जोशी जी आए हैं जो भूत भविष्य सब बातन को बिल्कुल साची साची बतावे, एक भी झूठी ना ही बतावे, सब साची साची बतावे। तो पहली माता जी आई। तब ये जब नकली वालों के पास में इतनी भीड़ होती है तो ये तो महाराज असली है ना, कैलाश धाम से पधारे हैं। तो जैसे देखा तो बात सब सही निकली। अब एक ने दूसरी से कहा, दूसरी ने तीसरी से कहा, तीसरी ने चौथी से कहा, अगर किसी भी खबर को जन जन तक पहुंचाना है तो हमारे अनुभव से न्यूज़पेपर में तो बाद में और इधर वाली पार्टी को पहले पहुंचा देना चाहिए। और इधर जाने के बाद में एक भी खबर गोपनीय नहीं रह सकती ना। एक ने उससे कहा, दूसरे ने उससे कहा, दूसरी ने तीसरी से, तीसरी ने चौथी से, चौथी ने पांचवी से, और सब यही कहती है कि हमारी तो आदत ही नहीं है बात इधर की उधर करना, हमारी तो आदत ही नहीं है कि हम इधर से उधर पहुंचाएं, और बात सबको पता रहती है, आगे से पीछे तक सबको पता रहती है। तो भोले बाबा ने कहा इनको ही पकड़ो। तो एक ने दूसरे से कहा, दूसरे ने तीसरी से, तीसरी ने चौथी से, चौथी ने पांचवी से, ऐसे करते करते पूरी अयोध्या की लाइन लग गई है नारियों की। अब जब माताओं ने लाइन लगा ली तो पुरुष लोग कहाँ जाएंगे? सारे पुरुष लोग जितने भी थे बोले कहाँ जा रही हो? बोले इतने बड़के जोशी जी आए हैं कि सुंदर सुंदर भविष्यवाणी कर रहे हैं। अब एक ने दूसरे से, दूसरे ने तीसरे से, ऐसे करते हुए सारे पुरुषों की लाइन लग गई है। अब सारे लोगों का हाथ देखते देखते भोले बाबा बेचारे पसीना पसीना आ गया है। सुबह से हाथ देखने लगे तो शाम हो गई है। तो भोले बाबा ने चेला जी से पास में कहा कि क्यों जी, अयोध्या उधर से कोई आया कि नहीं आया है? तो चेला ने कहा, काकभुशुंडी जी ने कहा कि महाराज आज तो हमारा ऐसा भाग्य फूटा है कि उधर से आज कोई दासी भी इधर नहीं फटकी है। तो बोले इतनी लंबी लाइन खत्म नहीं हो रही, किसकी है? बोले अयोध्या के लोगों की है। बोले अयोध्या के लोग है? बोले हाँ। बोले देखे जाओ, और जब बने हो जोशी तो फंस गए हो तो अब देखना तो पड़ेगा, तब बीच में उठ भी नहीं सकते। तो बोले एक दासी भी नहीं आई? बोले हाँ कोई भी नहीं आया है। तो भगवान शिव जी ने कहा कि हे प्रभु, मैं सुबह से शाम तक इंतजार कर रहा हूँ, आप क्यों इतना सता रहे हो? आ जाओ ना एक बार दर्शन देने के लिए, देखो कुछ तो कृपा आपको करना पड़ेगा। अब श्री राम जी पल्ले में लेटे लेटे तमाशा देख रहे थे। बोले बाबा आज फंस गया है, अब मेरे को कुछ करना पड़ेगा। तो श्याम जी ने एक दासी को प्रेरित किया, वो बाहर अटारी में घूमने लगी। तो उसने देखा कि सारे अयोध्या के लोग लाइन लगा के खड़े, सारी माताएं खड़ी है। तो तुरंत उसने नीचे आकर के पूछा कि इतनी लंबी लंबी लाइन लगा के कहाँ जा रहे हो सब लोग? बोले अरे तुम लोगों को पता नहीं है, आज बड़के वाले जोशी जी आए हैं। फिर बोले सब बातन को साची साची बतावे, जल्दी जल्दी मैया को लेकर के आओ, लालाओं को लेकर के भी आओ, सुंदर भविष्यवाणी करेंगे और ऐसा झाड़ फूक करेंगे कि तुम्हारा लाला जो है ना मैया का, वो कभी रोएगा ही नहीं। अब ये दासी दौड़ करके गई, बोले मैया मैया इतने सुंदर जोशी जी आए हैं जो सारी बातन को साची साची बतावे। तो मैया ने कहा ऐसा है कि मैं पहले जोशी जी को टेस्ट करूंगी, चेक करूंगी, ऐसे ही कोई कड़िया पलटन को अपने लाला को ना ही दिखाऊंगी, पहले देखो तो सही कि सही भी है कि नकली है। काट के देख लो। तो सारे मैया ने अटारी पर से झरोके की आड़ से देखा तो भाई जोशी जी तो साक्षात महादेव जी बैठे हुए हैं। मैया ने कहा लग तो बहुत तेजस्वी रहे, असली लग रहे हैं, पर देखो ये दाढ़ी से मुझे ना डर लग रहा है, ये दाढ़ी बहुत बड़ी बड़ी है और दाढ़ी के चक्कर में मेरा लाला डर जाएगा। तो लाला को मैं दिखाऊंगी तो सही, मगर मैं दूर से दिखाऊंगी, गोदी में देने वाली नहीं हूँ। तो सखीन का हाँ लेकर के चलो तो सही, मत देना तुम। अब मैया लेकर के आती है, श्री साथ में सुमित्रा मैया भी है, केकई मैया भी है, और लालाओं को लेकर के मैया आती है। तो श्री कौशल्या मैया की गोदी में जब लाला को लेकर के माँ आई तो श्री भोले बाबा ने दूर से देखा। चेला जी ने कह दिया कि बाबा जिनका इंतजार सुबह से हो रहा है ना वो आ चुके हैं, तो इसलिए सावधान हो जाइए। भोले बाबा ने कहा हाँ हाँ अब हम प्रसन्न हैं। तो अब मैया लेकर के आई तो सही, लेकिन मैया ने कहा था कि मैं दूर से दिखाऊंगी, तो मैया दूर से दिखा रही कि आप देख लीजिए मेरे लाला को। तो श्री कहा कि दूर से आप देख लीजिए। कहा ठीक है। अब भोले बाबा मनी मन में सोच रहे कि एक तो सुबह से शाम तक इंतजार अलग करवाया आपने, और यहाँ आकर के भी नाटक कर रहे हो, गोदी में नहीं आओगे तो कैसे काम चलेगा, मैं तो आपको गोदी में लेना चाहता हूँ। तो श्री राम जी ने किलकारी मार करके रोना शुरू किया। तो दासी ने कहा कि मैया ये बाबा बहुत बड़े वाले हैं, दे दो ना एक बार गोदी में, सुंदर झाड़ फूक करेंगे और ऐसा करेंगे कि इनको नजर नहीं लगेगी। तो मैया ने कहा चलो ठीक है देती हूँ। तो जैसे ही मैया ने श्री राम जी को गोदी में दिया तो भोले बाबा तो महाराज भोले ही है ना, दर्शन करने में ऐसे मगन हुए, ऐसे मगन हुए, ऐसे मगन हुए कि अखंड त्राटक समाधि ही भगवान शिव जी को लग जाती है। त्राटक समाधि का मतलब है कि आंख खुली की खुली रह गई, श्वास बंद हो गई और स्थिर होकर के देखे जा रहे, देखे जा रहे, देखे जा रहे हैं। अब श्वास जब किसी की बंद हो जाती है तो खोपड़ी में क्या लगता है? मैया ने कहा कि कई मैया से कि देखो तो ध्यान से कि जब बाबा कब से देखे जा रहा है ना, तो हिल रहा है ना, डुल रहा है ना, पलक झपका रहा है ना, श्वास ले रहा है, तो कहीं ऐसा तो नहीं कि बाबा पधार गए।
तो केकई मैया और सुमित्रा जी ने कहा लागत तो यही है कि ये गए। कौशल्या मैया को गुस्सा है, बोले दासी पर, बोला अच्छा ज्योतिषी ढूंढ करके लाई हो तुम कि मेरे लाला को गोद में लेते ही पधार गए। अरे पधारना था तो थोड़ी देर पहले पधार जाते, अब मेरे लाला को गोदी में लेकर के पधारे तो संसार के लोग मेरे लाला को अपशकुन ही मानेंगे कि देखना हाँ कौशल्या के लाला को दूर से ही लाड लड़ाना, हाँ गोदी में नहीं लेना, क्योंकि इसको गोदी में लेते ही डायरेक्ट ओपन एंट्री हो जाती है, इसलिए मेरे लाला से डरेंगे सब लोग, ऐसा जोशी ढूंढ करके लाई। अब वो दासी बेचारी घबरा गई, बोले अभी तो अच्छे भले थे, पता नहीं कहा बाबा मैया हमें नहीं पता है। मैया ने डरते डरते भगवान शिव जी का हाथ पकड़ करके जोर से झटक दिया तो बाबा जी की समाधि टूट गई। बोले हाँ हाँ मैया क्या हुआ? बोले बाबा जी ठीक तो हो ना? बोले हाँ हाँ मैं एकदम स्वस्थ हूँ। तो बोले आप तो ना पलक झपका रहे हो, ना हिल रहे हो, ना डुल रहे हो, ना आपकी श्वास, मतलब मैं तो समझे कि आप गए। बोले बाबा ने कहा गया नहीं, मैं आपके लाला के माथे की रेखा ध्यान से पढ़ रहा था, बारीक है ना थोड़ी मुला अंदर है इसलिए पढ़ने में थोड़ा ध्यान से देखना पड़ रहा है। तो मैया ने कहा कि ध्यान से देखना बंद करो और जल्दी से देख करके शॉर्टकट में बता दो कि हमारे लाला के भाग्य में काव काव लिखा है। तो भोले बाबा ने कहा कि हाँ हाँ मैया। अब भोले तो भोले हैं, भाव में आ गए और कहने लगे कि मैया आपके लाला के भाग्य में ये लिखा है कि आपका जो लाला है ना ये साक्षात ब्रह्म है। कहने जा रहे कि साक्षात ब्रह्म है। तो साक्षात बोले लंबा राग लेकर के। तो श्री राम जी ने नजर मिलाई भोले बाबा से, बोले लागत है बाबा सारी ही पोलपट्टी खोल देगा। तो श्री राम जी ने इशारे में कहा, इन्होंने जैसे कहा साक्षात, तो राम जी ने इशारा किया कि ये क्या करे दो। तो बाबा जी ने राम जी की तरफ देखा, बोले क्या हुआ? बोले पोलपट्टी खोलोगे क्या? यही कहने जा रहे हो कि मैं भगवान हूँ? बोले हाँ यही तो बोलना है। तो श्री राम जी का रहने दो महाराज, संसार में भगवान बनने में कोई फायदा नहीं है, संसार में तो लाला बनने में ही फायदा है, भगवान बनने में कोई फायदा नहीं है। सुबह से शाम तक भगवान को खुशबू वाली अगरबत्ती सुबह लगा देते हैं, दो अगरबत्ती शाम को लगा देते हैं और लंबी वाली लिस्ट पकड़ा देते हैं कि ये भी कर देना, वो भी कर देना, ऐसा भी कर देना, वैसा भी कर देना। उनके भी भाई सर में दर्द हो जाता है। तो श्री राम जी ने कहा कि बस, और वो भी डिमांड अगर पूरी ना करे तो कल से वो खुशबू वाली अगरबत्ती भी गायब हो जाती है कि जाओ ये भी नहीं लगाना है। ऐसे संसार के लोग पूजा करते हैं। तो भोले बाबा से कहा कि महाराज ऐसा है कि हमें संसार में भगवान नहीं बनना है, हमें तो लाला ही बन करके रहना है, ताकि मैया लाड़ लड़ाएगी, माखन खिलाएगी, भोग लगाएगी और प्रेम से सुंदर हमारा श्रृंगार करेगी। तो भोले बाबा का फिर क्या कहे, बोले बात को घुमा दो, बदल दो।
तो श्री महादेव जी कहने जा रहे कि साक्षात ब्रह्म है। राम जी ने इशारा किया तो आधी बात को काट दिया और वहां दूसरी बात जोड़ दी। कहने लगे कि साक्षात तुम्हारा लाला जो है ना, ये सर्वगुण संपन्न आपका लाला है। अब जल्दी जल्दी बात बनाई भी क्या, तो यही बनी, बोले सर्वगुण संपन्न आपका लाला है। तो मैया ने कहा वो तो हमें ही पता है कि हमारा लाला सर्वगुण संपन्न है। अच्छा और कहाँ कहाँ लिखा है? बोले आपका लाला इतना भाग्यशाली है मैया कि तीनों लोक में इसका जस तो फैलेगा ही फैलेगा, लेकिन आपका ये जो लाला है ना, इसको एक साधु बाबा आकर के लेकर के जाएंगे। तो जैसी बात सुनी मैया ने लाला को गोदी से छीन लिया और तुरंत कहा कि ऐसा है साधु बाबा महाराज जी कि मेरे लाला को कोई ले जाए ये मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। तो भोले बाबा ने कहा कि अरे आप पूरी बतिया तो सुनिए मेरी। बोले पूरी बतिया ये है कि मेरे लाला को कोई भी ले जाए ये मुझे पसंद नहीं है। तो भोले बाबा का अरे पूरी बात तो सुनो मैया, जो साधु बाबा लेकर के जाएंगे वो कैसे लेकर के जाएंगे? बोले कैसे? बोले वो लेकर के तो जब जाएंगे और जब लौटाएंगे ना तो ब्याज सहित वो आपको लौटाएंगे। तो बोले ब्याज सहित लौटाएंगे मतलब? बोले ब्याज सहित ऐसे लौटाएंगे कि देखो मैया आपका लाला बहुत सुंदर है ना? बोले हाँ। बहुत ज्यादा सुंदर है ना? बोले हाँ। तो जब ये बड़ा होगा तो इसकी शादी की चिंता होगी कि नहीं होगी? बोले हाँ। तो ये जितना सुंदर है उतनी सुंदर इसके लिए लाली चाहिए कि नहीं चाहिए? अब इससे कम सुंदर कन्या से विवाह तो तुम करोगी नहीं। तो बोले हाँ। तो बोले इसके बराबर सुंदर लाली तुम कहाँ ढूंढोगी? इसलिए जो साधु बाबा आएंगे ना वो इनको लेकर के जाएंगे और सुंदर लाली के साथ में विवाह करवा करके ब्याज सहित आपको लौटाएंगे। मैया का अच्छा ऐसा करेंगे? बोले हाँ। तो मैया का तब तो बोले कल ही आकर के ले जाए, मैं देने के लिए तैयार हूँ। तो महादेव जी ने भोले बाबा का पहले खुद तो बड़े हो जाएं, उसके बाद में इनको आकर के ले जाएंगे। तो मैया प्रसन्न हो गई, हीरे की अंगूठी उतार करके भोले बाबा को दी। भोले बाबा ने सब दान कर दिया वहीं पर। और श्री काकभूषुंडी जी और भगवान भोले बाबा वहां से या अपने धाम पधार गए हैं। यही विधि राम जगत पितु माता,
विधि राम जगत पितु माता,
कौशलपुरी बासिन सुखदाता।
कौशलपुर वासिन सुखदाता।
एहि विधि राम जगत पितु माता,
विधि राम जगत पितु माता,
कौशलपुरी बासिन सुखदाता।
कौशलपुर वासिन सुखदाता।
एहि विधि राम जगत पितु माता,
एहि विधि राम जगत पितु माता।
कौशलपुर वासिन सुखदाता,
कौशलपुर वासिन सुखदाता।
कौशलपुर वासिन सुखदाता।
कौशलपुर वासिन सुखदाता।
जल्दी जल्दी अपनी जगह पर बैठो, ये काम आपके बाद में। अति प्रसन्न होकर के श्री राम जी बाल लीला करते हैं और उसके पश्चात में रोज नित नई लीला करते हैं। लाला धीरे धीरे बड़े हो रहे हैं, 5 वर्ष के हो जाते हैं। उसके बाद में अब आंगन में ठुमुक ठुमुक चलते हैं, चल करके कभी गिरते हैं, कभी खड़े होते हैं, कभी गिरते हैं, रोज की लीला करते हैं। आज क्या हुआ कि चलने लगे और चल करके थोड़ा सा ये गिर जाते हैं। तो रोज ही गिरते हैं और रोज ही उठते हैं, लेकिन आज नया कमाल हो गया है कि जैसे ही नीचे गिरे ना तो इनकी नजर पड़ गई नीचे, क्योंकि महाराज दशरथ जी का मणिधारी फर्श है, तो उस मणि पर ये नीचे गिर गए। दोनों हाथ जमीन पर रखे और अपना चेहरा जमीन पर इनको भूमि में दिखाई पड़ रहा है। तो ये सोचे कि ये खिलौना है और ये खिलौना मुझे चाहिए। अब जीत ठान ली कि यही वाला खिलौना चाहिए मुझे, तो सारी माताएं परेशान हो गई, दूसरा खिलौना दे तो माने नहीं, यही वाला खिलौना चाहिए, यही वाला खिलौना चाहिए, दूसरे दे तो माने नहीं। तो उसी समय मैया ने बार बार समझा रही है, तो उधर से श्री वशिष्ठ महाराज जी को बुलवाया, बोले लाला मान ही नहीं रहा है, बार बार जमीन में जो है उस खिलौने की डिमांड कर रहा है। तो उसी समय श्री वशिष्ठ महाराज जी ने लाला को गोदी में लिया और कहा कि लाला कौन सा खिलौना चाहिए? बोले जो भूमि में दिखाई दे रहा है ना, यही वाला खिलौना चाहिए मोको। तो तोतली भाषा है। तो वशिष्ठ जी ने कहा कि ऐसा है लाला कि ये अगर यहाँ निकलेगा ना तो तुम्हार बहनिया हो जाएगी, और ये खिलौना मिथिला में निकलेगा तब ये तुम्हार दुल्हनिया होगी। तो तुम्हें दुल्हनिया चाहिए कि खिलौना चाहिए? आप खिलौने की बात तो छोड़ दी और दुल्हनिया चाहिए, दुल्हनिया चाहिए। मैया ने कहा कि हे भगवान, एक पल्ला छोड़ा तो दूसरा पकड़ लिया, बोले दुल्हनिया चाहिए, मैंने दुल्हनिया चाहिए। तो कैकेयी मैया ने गोदी में लेकर के कहा कि कैसी दुल्हनिया चाहिए? तो जमीन पर पैर पटक के कहा मुझे तो दुल्हनिया चाहिए, मुझे तो दुल्हनिया चाहिए। मचले राम गोदी में नावे,
हे राम गोदी में न आए,
मचले राम गोदी में आवे,
मचले हैं राम गोदी में न आए।
मांगे एक दुल्हनिया दशरथ जी के रनिया।
मांगे है एक दुल्हनिया दशरथ जी के लनिया।
मांगे एक दुल्हनिया दशरथ जी के रनिया।
मांगे एक दुल्हनिया दशरथ जी के रनिया।
अब मैया सारी मैया, कभी ये मैया गोदी में लेती, कभी ये मैया गोदी में लेती है। और अवधी भाषा में ये भजन है, राम जी के लेला तू कनिया। कनिया का मतलब कन्हैया मत समझना जाना, कनिया का मतलब गोदी में आप ले लो। दशरथ जी की रानी सखिया कहती है, राम जी के लेला तू कनिया, दशरथ जी के रनिया।
राम जी के लैला तू कन्या दशरथ जी के रनिया।
मोरे मुकुट कान में कुंडल सोहे,
मोरे मुकुट कानो कुंडल सोहे।
मोरे मुकुट कान में कुंडल सोहे,
मोरे मुकुट कानो में कुंडल सोहे।
कमरों में सोए करे धनिया, दशरथ जी के रनिया।
कमरों में सोहे कर धनिया दशरथ जी के रनिया।
कमरों में सोए करे धनिया, दशरथ जी के रनिया।
कमरों में सोहे कर धनिया दशरथ जी के रनिया।
छोटे छोटे गुड़वा छोटे खड़ौआ,
छोटे छोटे
छोटे छोटे गुड़वा छोटे खड़ौआ,
छोटे छोटे गुड़वा में छोटे
छोटे खड़ौआ सोने के खड़ौआ,
छोटे खड़ुआ में
पाँव में सोए पैजनिया दशरथ जी के रनिया।
पाँव में सोहे पैजनिया दशरथ जी के रनिया।
पाँव में सोए पैजनिया दशरथ जी के रनिया।
पाँव में सोहे पैजनिया दशरथ जी के रनिया।
मचले
मचले राम गोदी में न आवे,
मचले
मचले राम गोदी में न आवे।
मांगे एक दुल्हनिया दशरथ जी के रनिया।
मांगे एक दुल्हनिया दशरथ जी के रनिया।
राम जी के लेला फुकनिया दशरथ जी के रनिया।
राम जी के लैला के कनिया दशरथ जी के रनिया।
कहते कबीर सुनो भाई साधु,
कहते कबीर सुनो भाई साधो,
कहते कबीर सुनो भाई साधु,
कहते कबीर सुनो भाई साधो।
मुक्ति मिले ना बिन भजनिया दशरथ जी के रनिया।
अरे मुक्ति मिले ना बिन भजनिया, दशरथ जी के रनिया।
मुक्ति मिले ना बिन भजनिया, दशरथ जी के रनिया।
ओ मुक्ति मिले ना बिन भजनिया, दशरथ जी के रनिया।
राम जी के लेला सुकनिया, दशरथ जी के रनिया।
ओ राम जी के लेला सुकनिया, दशरथ जी के रनिया। राम जी के लेला सुकनिया, दशरथ जी के रनिया। राम जी के लेला सुकनिया, दशरथ राम जी के लेला सुकनिया, दशरथ जी के रनिया। राम जी के लेला सुकनिया, दशरथ जी के।
बोले श्री हनुमंत लाल की, श्री बेरी वाले बाबा की। अब श्री राम जी ने कहा कि नहीं, मुझे तो यही वाला खिलौना चाहिए, अब दुल्हनिया चाहिए। तो मैया केकई ने कहा कि अच्छा ये बताओ कि कितनी बड़ी दुल्हनिया चाहिए। तो बोले इतनी बड़ी लाना, इतनी बड़ी लाना कि जब हम सरयू किनारे खेलने जाए ना तो जेबिया में भर करके ले जाए, इतनी बड़ी आप दुल्हनिया ला देना। तो मैया केकई ने गुड़िया को पकड़ के दे दिए, गुड़िया लेकर के आ गई। बोले अभी यही दुल्हनिया है आपकी, और बाद में फिर इतनी बड़ी गुड़िया दुल्हनिया लेकर के आएंगे। अब उस गुड़िया को लेकर के नाचने लगते, आंगन में खेलते हैं। रोज नित नई प्रभु लीला करते हैं। अब धीरे धीरे श्री प्रभु और भी बड़े हो रहे हैं, तो क्रीड़ा करने के लिए कहीं बाहर भी जाते हैं और रोज आंगन में आकर के भोजन कहाँ करते हैं, रोज आंगन में आकर के करते हैं। बच्चों की जैसे आदत नहीं होती ना कि एक जगह बैठ करके कुछ खाए, तो इसलिए नहीं होती है क्योंकि श्री राम जी भी कभी भी बच्चे थे तब एक जगह बैठ करके नहीं खाए हैं। <clears throat> क्या करते हैं कि घूम घूम करके माल को हाथ में ले ले करके घूम घूम करके आंगन में बाहर खाते थे। क्यों खाते थे? क्योंकि आंगन में सारे पशु पक्षी श्री राम जी का जूठन खाने के लिए आंगन में आते हैं। और इन सारे पंछियों में जिनका बहुत ही प्रेम है, भक्ति रस से सरोवर है, वो कौन है? श्री काकभुशुंडी जी। रोज आते हैं पर्वत से, और श्री राम जी जब तक 5 बरस के हैं तब तक रोज श्री काकभुशुंडी जी आते हैं और लाला आंगन में खेलता जाता है, खाते हैं तो जूठन तो गिरेगा, उसको उठा उठा करके श्री काकभुशुंडी जी खाते हैं। रोज का नियम है जूठन खाना। तो लाला रोज ठुमुक ठुमुक पाँव में पेंजनिया है और तीनों भाई थोड़े छोटे हैं तो घुटने चलते ही थोड़ा पैदल चलने लग गए हैं। तो चल करके आंगन में घूमते हैं और खाते जाते हैं और नीचे गिराते जाते हैं, तो उसको उठा उठा करके श्री काकभुशुंडी जी खाते हैं। अब श्री महाराज दशरथ जी भोजन करते करते बार बार बुलाते हैं तो जब जब भी बुलाते महाराज दशरथ जी तो हाथ पकड़ करके लेकर के आते, गोदी में बैठाते हैं। और जैसे ही महाराज दशरथ जी का ध्यान थाली की तरफ जाता है कि उठ करके 9 2 11 हो जाते हैं। भोजन करते बोले जब राजा,
भोजन करते बोले जब राजा,
नहीं आवत तजी बाले समाजा,
नहीं आवत तजी बाल समाजा।
कौशल्या जब बोलने जाए,
कौशल्या जब बोलन जाई,
ठुमुक ठुमुक प्रभु चरई पराई,
ठुमक ठुमक प्रभु चरही पराई।
भोजन करते बोले जब राजा,
भोजन करते बोले जब राजा,
नहीं आवत तजी बाले समाजा।
नहीं आवत तजी बाल समाजा।
बार बार बुलाते हैं श्री महाराज दशरथ जी तो आ जाते, गोदी में बैठ जाते। और जैसे श्री महाराज दशरथ जी का ध्यान थाली की तरफ जाता है कि उठ करके 9 2 11 हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है? महाराज दशरथ जी के हाथ नहीं आते हैं। कौशल्या मैया जब बुलाने जाती है तो ठुमुक ठुमुक करके उनके हाथ पकड़ करके आकर के गोदी में बैठ करके भोजन करते हैं।